नमस्कार, मैं डॉक्टर मानक जैन, सह आचार्य इतिहास विभाग एसपीसी राजकीय महाविद्यालय अजमेर। आज हम बीए पार्ट प्रथम के प्रथम द्वितीय प्रश्न पत्र का अध्ययन कर रहे हैं और द्वितीय प्रश्न पत्र में हम ये देखेंगे कि कुषाण कालीन कला क्या थी। कुषाण काल की एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक उपलब्धि यह थी कि उस काल में भारत में कला की दो स्वतंत्र शैलियों का विकास हुआ। ये शैलियाँ हैं मथुरा कला शैली और दूसरा गांधार कला शैली। सर्वप्रथम विद्यार्थियों, हम मथुरा कला शैली का अध्ययन करेंगे। मथुरा प्राचीन काल से ही भारतीय धर्म संस्कृति कला का केंद्र रहा है। प्रथम शताब्दी ईस्वी से तृतीय शताब्दी ईस्वी के दौरान शक कुषाण नरेशों ने नरेशों के संरक्षण में मथुरा में एक विशिष्ट कला शैली का विकास हुआ, जिसे भारतीय कला के इतिहास को बहुत गहराई से प्रभावित किया। कुषाण राजा कनिष्क, हुविष्क और वासुदेव का काल मथुरा कला का स्वर्ण युग माना जाता है। मथुरा की प्राचीन कला भरहुत, सांची आदि शुंग कला के समान ही थी और उसकी कोई स्वतंत्र पहचान नहीं थी। लेकिन ईसवी सन की प्रारंभिक तीन शताब्दियों के काल में मथुरा में एक स्वतंत्र, विशिष्ट और निष्ठापूर्वक कला शैली विकसित हुई और इसीलिए इसे मथुरा कला शैली के नाम से अभिहित किया जाने लगा। मथुरा कला की चहुमुखी प्रगति का आधार बना आराध्य देवता की पूजा उपासना के लिए निमित्त मूर्तियों का विकास। डॉक्टर पृथ्वी कुमार अग्रवाल के शब्दों में शिल्प व वास्तु की आंचलिकारिक सजावट न होकर मूर्ति शिल्प के रूप में प्रतिष्ठित हो गया। इसके अलावा हम ये देखते हैं कि मथुरा ब्राह्मण धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म तीनों धर्मों का केंद्र व तीर्थ स्थल था। इन तीनों धर्मों से संबंधित मूर्तियां एवं शिल्प यहाँ विकसित हुआ। मथुरा शैली की मूर्तियों की मांग सारे उत्तरी भारत में की जाने लगी। मथुरा की कुषाणकालीन मूर्तियां हमें कौशाम्बी, सांची, सारनाथ, अहिछत्र, श्रावस्ती, बौद्ध गया, मेहरौली, सांघोल, तक्षशिला आदि स्थानों पर प्राप्त होती है। मथुरा शैली की मूर्तियों में एक विशिष्ट प्रकार के पत्थर का प्रयोग किया गया है। यह है लाल रंग का बलुआ पत्थर, छींटदार या चित्तीदार, जो कि मथुरा के समीपवर्ती क्षेत्रों रूपवास, बयाना, भरतपुर जिला है ये, आगरा, टंकपुर, फतेहपुर सीकरी आदि की खदानों में उपलब्ध था। मथुरा कला के अनेक उदाहरणों के तिथियुक्त लेख भी मिलते हैं, जिनमें मूर्ति विषय और दानकर्ताओं के बारे में सूचनाएं मिलती है। बुद्ध की मूर्तियों का निर्माण एवं विकास मथुरा कला शैली की देन है। यह एक निर्विवाद तथ्य है कि यह बुद्ध की प्रथम मूर्ति कुषाण काल से ही मिलती है। इसमें इसे पूर्व मौर्य और शुंग काल में बुद्ध के आंकन सांकेतिक प्रतीकों के रूप में ही मिलता है। इन्हें मानव या ईश्वर के साकार मूर्त रूप में कहीं नहीं दिखाया गया है। मथुरा कला शैली मानव आकृति केंद्रित थी, भले ही यह मानव रूप दिव्य हो या सामान्य। मथुरा कला शैली की विशेषताओं के संबंध में डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल लिखते हैं कि मथुरा शिल्प के अलंकृत विषयों को जब हम देखते हैं तो उसकी मौलिकता और विविधता की गहरी छाप मन पर पड़ती है। शिल्पियों की प्रतिभा से प्रभावित हुए बिना नहीं रहा जा सकता है। यह कहना अनुयुक्तिक न होगा कि भारतीय कला का इतना अधिक सृजनात्मक गुण अथवा अन्य किसी युग में नहीं देखा गया है। <coughs> स्त्रियों की सुंदर मूर्तियाँ गढ़ने में उन्होंने उन्हें विशेष रुचि दिखाई, जैसे वेदिका स्तंभ से प्रकट होता है। उनके रूप और आकृतियों के आकृतियों में बहुत लालित्य है और आभूषण तथा वस्त्रों का न्यूनतम प्रयोग किया गया है। कलाकारों ने अपने आप को रूढ़ियों के बंधन से नितांत मुक्त कर लिया था और वे धार्मिक और सांस्कृतिक दृश्यों को पूरी स्वतंत्रता से अलंकृत कर रहे थे। बुद्ध की प्रथम मूर्ति विद्यार्थियों प्रथम मूर्ति का निर्माण गांधार में हुआ या मथुरा में, ये तो विवाद का विषय है, किंतु विद्वान उसे दोनों स्थलों का स्वतंत्र रूप से निर्मित मानते हैं। डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल का कहना है कि प्रथम बुद्ध मूर्ति का निर्माण मथुरा में हुआ। ऐसा मानने के दो कारण हैं, एक तो धार्मिक पृष्ठभूमि की साक्षी और दूसरे बुद्ध मूर्ति की रचना के विविध अंगों के कला सृजन इतिहास से। बुद्ध मूर्ति के निर्माण के लिए भक्ति की पृष्ठभूमि आवश्यक है, जो भागवत धर्म की लोकप्रियता के रूप में मथुरा क्षेत्र में ही दृष्टिगोचर होती है। दूसरे, पूर्ववर्ती यक्ष मूर्तियों की परंपरा का ही विकास बुद्ध प्रतिमा के में दिखाई देता है। कनिष्क के काल में मथुरा शैली में बनी तीन प्रसिद्ध विशालकाय बौद्धिसत्वों की मूर्तियाँ, बुद्ध मूर्तियाँ सारनाथ में आठ फुट दो इंच, चौकी सहित नौ फुट पाँच इंच, कौसम यानी कौशाम्बी तथा साहेट महेट श्रावस्ती से प्राप्त हुई है। आसीन मुद्रा में कल्पित बुद्ध का बोधिसत्व की प्राचीनतम एवं प्रसिद्ध मूर्ति मथुरा के कटरा केशदेव टीले से मिलती है। मथुरा से मैत्रेय बोधिसत्व की भी अनेक प्रतिभाएँ मिलती है। ब्राह्मण धर्म <coughs> से संबंधित देवी देवताओं की प्राचीन मूर्तियों का निर्माण मथुरा में ही हुआ। विष्णु, लक्ष्मी, दुर्गा, कार्तिकेय आदि की प्रारंभिक मूर्तियाँ मथुरा से ही मिलती है। मथुरा से ही प्राचीन जैन स्तूप एवं प्रतिभाएँ प्रतिमाएँ भी मिलती है। इति नमस्कार।